सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे TORRENT POWER ने भी अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं और साथ में क्या कुछ अनाउंस हुआ है। अगर अनाउंसमेंट की बात करें तो कंपनी की तरफ से दो अनाउंसमेंट होते हुए नजर आई है। एक तो कंपनी जो अभी क्यूआईपी है या फिर प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का फंड रेज कर सकती है, ठीक है, इसके ऊपर कंपनी ने अपडेट दी है। इसके साथ साथ आप लोग देखोगे कंपनी ने अनाउंस किया अभी डिविडेंड चार रुपये फाइनल डिविडेंड कंपनी की तरफ से अनाउंस होते हुए नजर, जिसकी फेस वैल्यू टेन रहेगी भाई। तो ये टोटल अपडेट्स हमें देखने को मिली है दो कंपनी की तरफ से। या फिर आप लोग देखोगे नॉन कन्वर्टेबल डिवेंचर के माध्यम से भी कंपनी तीन हज़ार करोड़ रुपये तक के जो फंड है वो रेज कर सकती है। तो ये टोटल अपडेट्स हमें देखने को फंड रेजिंग को लेकर आई है। साथ में आप लोग देखोगे भी कंपनी ने जो डिविडेंड है वो भी अनाउंस किया है। तो चलिए अब देख लेते हैं इसके रिजल्ट्स और इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें कैसा देखने को मिलेगा स्टॉक के ऊपर। तो यहाँ पर देखोगे भी कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखेंगे, all figure in rupees crore में दे रखे हैं। यहाँ पर क्वार्टर एंडेड और ये आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात की जाए टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू जो हमें देखने को मिल रहा है वो है छः हज़ार छः सौ पच्चीस करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था अभी प्रीवियस में छः हज़ार चार सौ उन्नीस करोड़ की इनकम थी, वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में छः हज़ार एक सौ तैंतीस करोड़ की। Year to year and quarter to quarter income में जंप है और रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस आप लोग ऊपर से कंपेयर कर लेना, ठीक है। इसके बाद ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में भी छब्बीस हज़ार पचहत्तर करोड़ से इनकम इंक्रीज होकर पहुंच गई है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस करोड़ पर। तो इनकम ओवरऑल काफ़ी अच्छी हुई है। इसके बाद देखोगे भी इसके जो एक्सपेंस है यानी जो खर्चे किए गए अभी कंपनी की तरफ से छः हज़ार आठ करोड़ के, प्रीवियस में क्या थे पाँच हज़ार नौ सौ छः करोड़ के, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में पाँच हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ के। ईयर टू ईयर इसके एक्सपेंस बढ़े और क्वार्टर टू क्वार्टर भी एक्सपेंस बढ़े हैं, लेकिन रिवेन्यू अब की बार फिर एक्सपेंस से ज़्यादा, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है, लेकिन कितना, तो यहाँ पर देखोगे प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर बात करें तो अब की बार जो प्रॉफिट है वही वो है चार सौ सैंतालीस करोड़ का, प्रीवियस में तीन सौ चौहत्तर और प्रीवियस के सेम क्वार्टर में चार सौ तिरासी। ईयर टू ईयर प्रॉफिट्स में डिक्लाइन है but quarter to quarter profits में जंप है। ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में भी आप लोग देखो प्रॉफिट्स टूटते हुए नजर आए हैं। तो प्रॉफिट्स में हमें डिक्लाइन देखने को मिला है, तो यहाँ से क्या इसका नेगेटिव असर स्टॉक के ऊपर आएगा? ईपीएस रिवेन्यू या तो ठीक है अभी। उसके बाद देखोगे earning per share, earning per share जो देखने को मिला अभी आठ रुपये पचानवे पैसे, प्रीवियस में सात उनचास थे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में नौ रुपये चौंतीस पैसे। तो ये इसके रहे हैं अभी रिजल्ट्स। अब देखते भी कैसा रहेगा इसका असर, मार्केट एक्सपेक्टेड जो रिजल्ट्स है उससे करते कंपेयर। अगर बात करें अर्निंग पर शेयर की तो आया कितना अभी आठ रुपये पचानवे पैसे, एक्सपेक्ट किया गया था दस रुपये चालीस पैसे, ठीक है, दस चालीस का एक्सपेक्ट किया गया था, गूगल पर चेक करना जाकर, तो दस चालीस के आसपास का एक्सपेक्टेड रिवेन्यू और आया ईपीएस आया कितना भी आठ पचानवे, तो ईपीएस के मामले में यहाँ पर हुआ है मिस। उसके बाद आप लोग देखोगे भी जो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है वो कितना भी छः हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ का, ये तो देखो भाई कंपनी की तरफ से आया है और एक्सपेक्ट कितना किया गया था छः हज़ार आठ सौ तीस करोड़ के आसपास। तो रिवेन्यू और ईपीएस दोनों आप लोग देखो जो एक्सपेक्ट किया गया था उससे कम है, और तो यहाँ से स्टॉक के ऊपर हमें अगर एक्सपेक्टेड रिजल्ट से कंपेयर करके देखें तो नेगेटिव असर आते हुए नजर आ सकता है।
ध्यान रखना भाई, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखोगे ये एसेट्स वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी जो प्रीवियस के मुकाबले इंक्रीज होते हुए नजर आई है, पॉजिटिव बात है तो भाई। उसके बाद देखोगे बोरोइंग वगैरह, ठीक है, बोरोइंग आप लोग देखोगे short term and long term, long term और शॉर्ट टर्म में आप लोग दोनों जगह पर कंपेयर करोगे तो इसकी जो बोरोइंग है वो इंक्रीज होते हुए नजर आई है भाई, यानी कंपनी के जो कर्ज है वो इंक्रीज हुए हैं। और यहाँ पर कंपनी का ये जो बिजनेस सेगमेंट है वो आपको देखने को मिल जाए, रिवेन्यू सेगमेंट देखने को मिल जाए, किस रिवेन्यू से कितना कंपनी ने आखिरकार रिवेन्यू बनाया है। इसके बाद आपको ये कैश फ्लो स्टेटमेंट्स देखने को मिलेगी, वीडियो को पॉज करके देख लेना, ठीक है। और यहाँ पर आपको जो नोट्स है ना भाई ये जरूर पढ़ने चाहिए वीडियो को पॉज करके, अगर आप एक लॉन्ग टर्म निवेशक हो तो। और जिस प्रकार से अनाउंसमेंट है ना फंड रेजिंग को लेकर है, या आने वाले टाइम में कंपनी अपने बिजनेस को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए ही ये कदम उठा रही है। इसके अलावा कुछ पूछना कमेंट में पूछ सकते हो। Thank you for watching the video.